किसान भाइयों, आपको बड़े साधारण तरीके से समझाना चाहता हूँ कि जो इस सुपर सीडर में जो इसकी वर्किंग लगी हुई है, वही मैं आपको एक छोटे एक डेमोस्ट्रेशन के हिसाब से आपको बताना चाहता हूँ। जैसे जो सबसे पहले वर्किंग होती है वो ब्लेड की रोटर की होती है। ये हमने इसमें एलसी ब्लेड लगाया है जिसकी बहुत अच्छी क्वालिटी है और ये ट्रैक्टर पे लोड और ब्लेडों के मुकाबले में बहुत कम डालता है। उसके बाद हम बात करें, ये हमारी स्टेनलेस स्टील की डिस्क है जो आप देख रहे हैं। इसकी जो थिकनेस है वो बहुत अच्छी है और ये जो अन्य डिस्कें हैं उनके मुकाबले में इसकी जो वर्किंग है वो बहुत ज़्यादा अच्छी आती है और इसमें टूटने की फूटने की कोई शिकायत नहीं है। अगर कोई पार्ट्स अगर ख़राब भी होता है तो वो सिर्फ वही सेम पार्ट उसमें चेंज हो जाता है। जैसे मैं अगर आपको ये दिखाऊं, ये बहुत हैवी है और ये इसमें स्पेस बनी हुई है जहाँ पे आपका बीज और खाद डलेगा। ये डिस्क है स्टेनलेस स्टील जो हमारी टू इन वन कॉम्बिनेशन का बहुत अहम हिस्सा है। इसके बाद हम बात करते हैं हमारी टाइन की। ये टाइन भी बहुत अच्छे मटेरियल से बनी हुई है, ये इसमें बिट लगी हुई है और ये जो इनका कॉम्बिनेशन होता है वो इस हिसाब से होता है कि ये बिल्कुल इसके अंदर जाके चलती है, ये ऐसे चलती है, जिससे क्या होता है कि इसमें मिट्टी फंसने की या आ, की कोई गुंजाइश नहीं होती और जो जर्मिनेशन होती है, जो आप बीज डालते हैं वो हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा जर्मिनेशन में आता है। उसमें ऐसा नहीं कि कोई आपने बीज डाला है वो उसका, उसकी उपज में या फिर उसको निकलने में कोई दिक्कत होगी। ये हमारा ऐसा कॉम्बिनेशन है कि ये बिट बिल्कुल इसके उस अंदर जा चल, चल जाके चलती है, जैसे आप ये देख रहे हैं बिल्कुल अंदर चलती है ये। और ये एडजस्टेबल भी है। जो ये आप देख रहे हैं इसमें एक पाइप होता है, इससे आप ऊपर नीचे इसको जहाँ पे भी किसान भाई को अपना लगता है कि मैं हमें इतना उसको गहराई लेनी है, उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये जो टू इन वन का कॉम्बिनेशन है ये हमारे जगतजीत के अलावा और कोई भी कंपनी आपको प्रोवाइड नहीं कर रही है। हम जो हर कृषि यंत्र बनाते हैं किसानों की सुविधा और उनकी डिमांड के हिसाब से बनाते हैं, तो आज के टाइम पे ये आपको कॉम्बिनेशन कोई भी सुपर सीडर नहीं दे रहा है। तो जो मैं आपको समझाना चाहता था यही है टू इन वन का कॉम्बिनेशन जो आज के समय की मांग है और हर किसान की पहली पसंद है।
GAGATJIT Supeer Seder को भारत का नंबर वन सुपर सीडर बनाने के लिए सभी किसान भाइयों का धन्यवाद। को भारत का नंबर वन सुपर सीडर बनाने के लिए सभी किसान भाइयों का धन्यवाद।